नरेंद्र मोदी जी आज मध्य प्रदेश के दौरे पर हैं और मध्य प्रदेश में वो अर्बन नक्सल की बात कर रहे हैं, लेकिन आदिवासी वहाँ पर कह रहे हैं कि हम आजीवन कसम खाते हैं कि BJP को वोट नहीं देंगे। ये देखिए, हम सभी कसम खाते हैं आजीवन BJP को कभी वोट नहीं देंगे और हजार हजार लोगों से BJP को वोट नहीं देने के लिए बोलेंगे। और इसके साथ साथ मैं आपको डिटेल में दिखाऊँगा आगे कि जिन क्षेत्रों की बात हो रही है, जिन आदिवासी बहुल्य सैंतालीस विधानसभा सीटें हैं, सैंतालीस विधानसभा सीटों के ऊपर आज से 20 साल पहले अगर BJP का राज था एक तरफा, तो 2018 में वो बिल्कुल जो है तहस नहस हो चुका है। और अब की बार 2023 के अंदर सैंतालीस सीट बहुत ज्यादा मायने रखती है, सैंतालीस सीट, सैंतालीस सीट जो है विधानसभा की, वहाँ पर BJP का सुपड़ा साफ हो सकता है। दो बीस साल पहले का जो इतिहास है वो दोबारा से दोहराया जा सकता है, इसको मत भूलिए। मैं डिटेल में एक एक चीज आपको बताऊँगा, लेकिन सबसे पहले मैं चाहता हूँ कि जो आदिवासियों ने यहाँ पर कस्में खाई हैं और पंच तत्वों की कसम खा रहे हैं, जमीन आसमान की, जल जंगल जमीन की कसम खा रहे हैं कि हम BJP को कभी वोट नहीं देंगे। पहले इसको सुनिए और उसके बाद में डिटेल में एक एक आंकड़े के साथ में पूरी खबर आपको बताऊँगा। दिलचस्प है, अगले 10-15 मिनट बैठ करके इत्मीनान से सुनिए। पहले आप ये सुनिए।
सुमेर सिंह बड़ोले, आज ये आसमान, धरती और सभी पंच तत्वों की साक्षी मानकर यह शपथ लेता हूँ कि आने वाले चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं दूँगा। इसके साथ ही यहाँ के लोकसभा सांसद गजेंद्र पटेल, राज्यसभा सांसद सुमेर सिंह सोलंकी और मंत्री श्री प्रेम सिंह पटेल जी को आजीवन कभी भी वोट नहीं दूँगा। इसके साथ ही ये जिस प्रकार से हमारे आदिवासी भाइयों को मणिपुर की घटना हो, नेमावर की घटना हो, या मानपुर की घटना हो, तमाम घटनाओं को ध्यान में रखते हुए मैं ये शपथ लेता हूँ, भारतीय जनता पार्टी को कभी भी वोट नहीं डालूँगा। साथ ही साथ मैं कम से कम एक एक हजार लोगों को वोट भारतीय जनता पार्टी को नहीं देने के लिए प्रेरित करूँगा। साथ ही आज से ही हम लोग ये आदिवासी खिलाफ पार्टी के खिलाफ कार्य करेंगे और इसको मध्य प्रदेश से और केंद्र से उखाड़ फेंकने का काम करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
ये जयस संगठन है, जय युवा आदिवासी संगठन है, उसके कार्यकर्ता हैं और इनका किन किन जिलों के अंदर प्रभाव है, कितनी सीटों पर प्रभाव है, आगे आपको बताता हूं। लेकिन जरा सोचिए, नरेंद्र मोदी जी के लिए, BJP के लिए कितनी मुश्किल जो है वो घड़ी आ गई है कि जो लोग कभी BJP के साथ गए थे, 20 साल पहले इन्हीं आदिवासी बाहुल्य सीटों के ऊपर BJP का एक तरफा कब्जा था और आज 20 साल बाद में सुपड़ा साफ होने की कगार पर BJP आ चुकी है। और मैं आपको उदाहरण दूंगा, 2018 के अंदर स्थिति क्या थी, तीन में क्या थी, 2013 में क्या थी, 2008 में क्या थी, एक एक करके आपको बताता हूं। लेकिन उससे पहले आप देखिए, ये वो संगठन के लोग हैं जिन्होंने अपना बैनर पोस्टर लेकर के मार्च निकाला, विरोध प्रदर्शन किया। और कासिफ लिखते हैं कि बड़वानी में जयस से जुड़े आदिवासी कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन किया। सरदार सरोवर सरदार सरोवर डैम की वजह से नर्मदा का जल स्तर बढ़ने और डूब क्षेत्र में मदद नहीं मिली, किसानों को फसल का नुकसान का मुआवजा नहीं मिला और आदिवासी कर्मचारियों का भेदभावपूर्ण जो है वो ट्रांसफर हो रहा है, उसके ऊपर रोक लगाई जाए। इन सब मुद्दों को लेकर के इन्होंने प्रोटेस्ट किया है। और उसके साथ साथ जो है इन्होंने कहा कि हम कसम खाते हैं कि BJP को कभी भी आजीवन वोट नहीं करेंगे। मध्य प्रदेश के आदिवासी बहुल बड़वानी जिले में जयस से जुड़े हुए आदिवासी प्रदर्शनकारियों ने कसम खाई है। अब देखिए आप, ये एक तरफ जो है वो हो रहा है और दूसरी तरफ नरेंद्र मोदी की रणनीति देखिए। कहते हैं ना, जब आदमी का वक्त चला जाता है तब आदमी को कुछ सूझता नहीं है और उसकी जो लहर है और हवा की जो लहर है वो दोनों अलग-अलग दिशा में बहती है। जब आदमी का वक्त होता है तो वो हवा के साथ-साथ उड़ता है, हवा के साथ-साथ उसकी पतंग चढ़ती है। आज नरेंद्र मोदी देखिए क्या बात कर रहे हैं। एक तरफ आदिवासी कह रहे हैं कि हम इनका सुपड़ा साफ कर देंगे, हम इनको कभी वोट नहीं देंगे, और वहीं नरेंद्र मोदी जो है वो अर्बन नक्सल का जो है वो नाम ले रहे हैं। नरेंद्र मोदी कह रहे हैं कि अर्बन नक्सल कांग्रेस के ठेकेदार हैं, अर्बन नक्सल, अर्बन नक्सली, ये बात कह रहे हैं। सुनिए नरेंद्र मोदी ने क्या कहा। वो कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी की मूलभूत शक्ति उसका कार्यकर्ता है। मध्य प्रदेश के भोपाल में आयोजित कार्यकर्ता महाकुंभ को संबोधित कर रहा हूं, जरूर देखें। ये उनकी तरफ से सवा बारह बजे ट्वीट किया गया और आप देख रहे हैं कि कितने लोग देखेंगे और कितने नहीं। कांग्रेस पहले भी बर्बाद हुई, पहले बर्बाद हुई और फिर बैंकरप्ट हुई, और अब उसने पार्टी चलाने का ठेका अर्बन नक्सलियों को ही दे दिया है। कांग्रेस में अब अर्बन नक्सलियों की ही चल रही है, ये नरेंद्र मोदी ने कहा। अब इसका कितना फायदा होगा, कितना नुकसान होगा, ये तो वक्त बताएगा, लेकिन मैं आपको दो चीजें बताता हूं। ये पहले, सबसे पहले आप ये देखिए, जिसका ज़िक्र हो रहा है और जिसके बारे में बात की जा रही है उसको जरा समझिए। ये वो क्षेत्र है जहाँ पर जो है वो सीधे तौर पर जो है वो आदिवासी बहुल्य क्षेत्र है और जहाँ पर जयस का प्रभाव है। ये जयस है, जय युवा आदिवासी संगठन। और यहाँ पर बड़वानी जहाँ पर प्रदर्शन हुआ है, धार, अलीराजपुर और झाबुआ, इन जिलों के अंदर जो है वो खास तौर पर पकड़ है इन संगठनों की। और अगर राजनीति के हिसाब से बात करें तो सबसे पहले आज से, आज हम 2023 में खड़े हैं, आज से सीधे 20 साल पहले हम पहुँचते हैं। 2023 से 2003 के अंदर आपको लेकर के चलता हूँ और 2003 में क्या स्थिति थी उसको जरा देखिए। 2003 में जो स्थिति थी उसको देखिए और 2003 में कैसे BJP का एक तरफा राज था। 2003 का चुनाव और 2003 में 41 सीटें थी। विधानसभा के चुनाव में आदिवासी वर्ग के लिए 41 सीटें जो है वो आरक्षित थी और 41 में से 37 पर BJP जीती। 41 में से 37 पर जो है वो यहाँ पर BJP जीतती है। कांग्रेस को केवल जो है वो यहाँ पर दो सीट मिली और दो सीटों पर जो है वो वहाँ पर जो क्षेत्रीय पार्टी थी, गोंडवाना गणतंत्र पार्टी, उसको जीत मिली थी। उन्नीस सौ अट्ठानवे में इससे पहले कांग्रेस का अच्छा प्रभाव था, लेकिन अब इसके पाँच साल बाद में फिर आइए 2008 के अंदर। 2008 में अगर आप देखेंगे तो BJP ने यहाँ पर सीटों की संख्या जो है वो 41 से बढ़ा करके सैंतालीस कर दी और कांग्रेस को जो है वो यहाँ पर थोड़ा बहुत उसकी स्थिति जो है वो ठीक हुई और कांग्रेस को यहाँ पर सैंतालीस में से 17 सीट कांग्रेस को मिली और BJP अभी भी अच्छी पोजीशन पर रही और BJP को उनतीस सीटें मिली। सैंतालीस में से BJP जो है वो उनतीस सीटें जीतती है और कांग्रेस 17 सीट पर रह जाती है। मतलब अभी भी BJP का पलड़ा काफी भारी है। लेकिन 2013 की बात करिए, 2013 के अंदर 2013 में सैंतालीस में से BJP जो है वो 31 सीट जीतती है और 15 सीटों पर जो है वो कांग्रेस जीतती है। लेकिन अब जो है वो हालात बदल गए। 20 साल पहले एक तरफा जो है वो BJP का राज था और 2018 में अब से 5 साल बाद में जो है वो आप देखिए क्या स्थिति हो सकती है। यहाँ पर सोलह सैंतालीस में से जो है वो BJP 16 जीतती है और कांग्रेस पार्टी के खाते में 30 सीटें जाती हैं। मतलब कि यहाँ पर जो है, या अगर इसी चुनाव से बात कर ले 2013 से, 2013 से भी अगर बात कर ले तो BJP की जो है वो सीटें घट करके आधी हो गई और कांग्रेस की सीटें बढ़ करके जो है वो दुगनी हो गई। ये 2013 में है। और 20 साल पहले जहाँ पर केवल और केवल कांग्रेस पार्टी को दो सीटें यहाँ पर जीती थी और BJP 37 सीट जीत गई थी इकतालीस में से, हो सकता है कि अब की बार जब चुनाव हो रहे हैं 2023 के अंदर तो इन 47 सीटों में से ये स्थिति जो है वो दोबारा पैदा हो जाए और दो सीट पर BJP और हो सकता है कि 35, 36, सैंतीस सीटों के ऊपर जो है वो कांग्रेस जीत दर्ज कर ले। ये जो है वो गणित हो सकता है। अब मैं आपको कुछ और आंकड़े दिखाता हूं। अठहत्तर सीटें अब कुल मिलाकर के एससी एसटी की हैं। ये केवल जो बात हो रही थी अभी आदिवासी बाहुल्य सीटों की बात हो रही थी, लेकिन अगर उसके साथ साथ जो है वो एससी एसटी की सीटें भी अगर मिला दें तो फिर उसके साथ साथ जो है अठहत्तर सीटें बन जाती हैं और 22 परसेंट वोटर हैं जिनके पास में सत्ता की चाबी है। 2030, 230 में से सैंतालीस सीट एससी एसटी के लिए जो है वो आरक्षित हैं। 2018 में कांग्रेस को 30 और BJP को 16 सीट मिली थी। उपचुनाव में जोबट जोबट सीट BJP के खाते में चली गई थी। तो यह गणित है 2018 का। 2018 में जो है वो सैंतालीस सीटों में से एसटी के सैंतालीस सीटें जो एसटी की थी उसमें से 30 सीट जो है वो कांग्रेस की जीती थी। अब मैं आपको कुछ और दिखाता हूं। इसके बाद में जो है वो आप एक दिलचस्प आंकड़ा आप और देखिए, उसके बाद में तस्वीर जो है वो और अच्छे से आपको समझ में आएगी। BJP यहां पर ताकत क्यों झोंक रही है वो सुनिए। जो आदिवासी बाहुल्य क्षेत्र हैं उसमें चौरासी सीटें, चौरासी क्षेत्र आते हैं। 2018 में चौरासी में से 34 सीटों पर BJP जीती थी और 2013 में इस इलाके में उनसठ सीटों पर जो है वो BJP को जीत मिली थी। मतलब कि ये एससी और एसटी मिलाकर के अब है। 2018 में पार्टी को 25 सीटों पर नुकसान हुआ और जिन सीटों पर BJP आदिवासी उम्मीदवारों की जीत या हार तय करते हैं वहां पर 16 सीट पर जो है BJP को जीत मिली। 2013 में की तुलना में 18 सीट कम है। अब सरकार आदिवासी जनाधार को वापस लाने के लिए, BJP के पाले में लाने के लिए पूरी कोशिश कर रही है। तो ये पूरा गणित है और ये पूरा गणित अगर आप समझेंगे तो पूरी तस्वीर जो है साफ हो जाती है। और नरेंद्र मोदी जो हैं, आपको याद होगा कि नरेंद्र मोदी जो हैं वो अभी कुछ दिन समय पहले जो है वो गए थे आदिवासी क्षेत्र के अंदर और वहां पर सिंग विंग लगा करके जो है वो नरेंद्र मोदी और खुद जो है शिवराज सिंह चौहान वो नाच रहे थे। लेकिन आपको यह भी नहीं भूलना चाहिए कि इन्हीं क्षेत्र में 16 दिनों तक, इसी क्षेत्र के अंदर से 16 दिनों तक राहुल गांधी की भारत यात्रा निकली है। भारत यात्रा में राहुल गांधी मध्य प्रदेश में 16 दिनों तक लगातार चले और भारत यात्रा का कर्नाटक में क्या असर रहा, भारत यात्रा का तेलंगाना में क्या असर दिखता है, जहां जहां से पैदल चले। और उसके बाद में तीसरा बड़ा राज्य रहेगा मध्य प्रदेश, जहां पर चुनाव है। अब ये जो स्थिति है वो नरेंद्र मोदी के सामने बड़ी चुनौतीपूर्ण स्थिति है, क्योंकि आदिवासियों का केवल और केवल, ये मैंने पहले भी आपको एक खबर में बताया था कि आदिवासियों की जो पकड़ है वो नरेंद्र मोदी को केवल ऐसा नहीं है कि चलिए शिवराज सिंह चौहान अगर हार भी जाएँ तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, अपनी जो है वो गाड़ी मजबूत है, अपनी गाड़ी सेफ है। तो मोदी की गाड़ी भी सेफ नहीं है, क्योंकि आदिवासी जो हैं वो मध्य प्रदेश में भी अच्छी खासी संख्या में है, मध्य प्रदेश से सटे हुए गुजरात के अंदर अच्छी खासी संख्या में है और गुजरात से सटे हुए राजस्थान के अंदर अच्छी खासी संख्या में है। मध्य प्रदेश में अभी जो प्रोटेस्ट हो रहा है वो नर्मदा के जो है नर्मदा के पास में जो सरदार सरोवर डैम बनाया गया है, वो वहां पर जो है सरदार सरोवर डैम नर्मदा का जल स्तर बढ़ गया है और वहां पर जो है वो डूबने की कगार पर जो है वहां पर इलाके आ गए हैं। इसी तरह से एक मैंने ग्राउंड रिपोर्ट की थी 2018 में, 2018 में मैंने ग्राउंड रिपोर्ट की थी और जिस वक्त में नरेंद्र मोदी साहब ने सरदार वल्लभ भाई पटेल की केवड़िया, केवड़िया एक जगह है गुजरात के अंदर जहां पर सरदार वल्लभ भाई पटेल की जो है वो मूर्ति लगाई गई है और वहां पर भी यही हाल है, वहां पर भी डैम बना हुआ है और डैम की वजह से वहां पर जो आदिवासियों की जो जमीन ली गई थी, वो बहुत लंबी स्टोरी हो जाएगी वैसे, लेकिन रिलेट करने के लिए मैं आपको बता रहा हूं। वहां पर भी डैम की वजह से जो आदिवासियों की जमीन ली गई थी उनका मुआवजा और उसके बाद में जो है BJP की सरकार वहां पर लगातार होने के बाद, नरेंद्र मोदी की सरकार वहां पर लगातार होने के बाद आदिवासियों के उत्पीड़न की वजह से वहां पर जबरदस्त विरोध रहता है उस इलाके के अंदर। और इसीलिए कांग्रेस और BJP का वहां पर गुजरात में भले ही जो है वो BJP जो है वो 28 साल से राज में है, BJP 28 साल से सरकार में है, लेकिन कांग्रेस का एक फिक्स वोट बैंक रहा। कांग्रेस जो है 70 सीटों से नीचे कभी गई नहीं थी। इस बार जो है वो अलग चीज रही, वो आम आदमी पार्टी की एंट्री होती है, लेकिन वो इसीलिए था क्योंकि कांग्रेस की पकड़ आदिवासियों के बीच में, गांवों के बीच में, देहात में वो कांग्रेस की पकड़ रही। BJP की जो पकड़ रही वो बड़े राज्यों में, बड़े जो है जिलों में, शहरी क्षेत्र के अंदर BJP की पकड़ रही, इसलिए वहां पर BJP मजबूत रही। और इसीलिए आप देखेंगे कि कांग्रेस का जो पूरा जो अभी अभी रणनीति चल रही है वो आदिवासियों को मध्य प्रदेश से कवर करते हुए गुजरात और गुजरात से कवर करते हुए फिर जो है वो राजस्थान में एंट्री हो जाती है और लगातार जो है वो यहां पर BJP को चुनौती मिल रही है। और अब जिस तरह से BJP के लिए वहां पर आदिवासी चुनौती बनकर के खड़े हो गए हैं, जिस तरह से आदिवासियों का वहां पर विरोध हो रहा है, यकीन मान करके चलिए मोदी के लिए अच्छे दिन आने वाले की जो है वो उम्मीद नहीं दिख रही है, बल्कि मोदी साहब के लिए बहुत बुरे दिनों की आहट जो है वो दिखाई दे रही है। और आदिवासी खुले तौर पर कह रहे हैं कि हम BJP को आजीवन वोट नहीं करेंगे, हम BJP के साथ नहीं जाएंगे, हम जो है वो यहां पर अब की बार जो है वो BJP को मजा चखाएंगे, ना उसके सांसद को वोट देंगे, ना उसके विधानसभा के अंदर वोट देंगे। अब आप बताइए, ऐसे में नरेंद्र मोदी का नर्बल ये अर्बन नक्सल का जो बयान है ये कितना जो है उनको फायदा पहुंचाएगा, कितना नुकसान पहुंचाएगा। और अगर इसी तरह से अलग-अलग समुदायों को अगर आप देखेंगे तो फिर BJP की क्या स्थिति होगी, जरा सोचिए।
शेयर कीजिए इस खबर को, लोगों तक पहुंचाइए और आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइए। और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है घंटी है उसको जरूर दबाइए ताकि जैसे ही कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। और अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और इस खबर को शेयर कीजिए। धन्यवाद।